नवंबर पहली नवंबर 2022 को जम्मू क्षेत्रीय कार्यालय को बेस्ट परफॉर्मिंग रिमोट ऑफिस का सम्मान का अवार्ड मिला और इसको माननीय श्रम एवं रोज़गार एवं पर्यावरण मंत्री भारत सरकार द्वारा एक हमें ट्रॉफी भी प्रदान की गई जो कार्यक्रम दिल्ली में हुआ। और इसी के तारतम्य में एक पुरस्कार राशि इस कार्यालय को प्राप्त हुई और हमारी टीम आप जैसे जानते हैं जम, टीम जम्मू जम्मू कश्मीर और लद्दाख तीनों जगह का काम यहाँ पे फ्लेक्सी आवर्स में कर रही है। और हमारी दो तीन तरह की हमने टीमें बनाई थी, कंप्लायंस का काम काफ़ी अच्छा हुआ। तो आज जो है उस पुरस्कार राशि से हमारे जो स्टाफ वेलफेयर कमेटी है उसके सदस्यों का यूनानिमस एक निर्णय था कि हम सभी के लिए एक साइकिल लें, क्योंकि जम्मू कम दूरियों का शहर है और मेरी एक लाइन भी है कि जम्मू कम दूरियों का शहर स्वास्थ्यवर्धक भी हो सकता है सफ़र। तो आप अक्सर देखेंगे कि यहाँ ट्रैफिक जैम एक बड़ी समस्या है, सड़कें उतनी चौड़ी नहीं है या उतनी व्यवस्थित भी नहीं है। तो स्वास्थ्य और पर्यावरण की की दृष्टि से हमने ये निर्णय जो है इसको पूरी टीम ने जो लिया, एक बहुत बड़ी बात है। तीस बाइसिकल्स आज यहाँ आ रही हैं जो पहुँच गई हैं। अभी एक लॉट, फर्स्ट लॉट आ चुका है। सभी लोग <clears throat> साइकिल लेंगे, सभी को साइकिल दी जाएगी, जो भी तीस मेंबर्स हैं हमारे स्टाफ के, ऑफिसर्स को भी। और हाइब्रिड बाइसिकल है। तो मैं आप सभी से ये गुजारिश करूँगा कि जम्मू के सभी निवासियों से भी और हमारे जितने भी अधिकारीगण हैं कि वो देखें इस बात को कि शहर जो है आपका स्मार्ट सिटी तो है, लेकिन अभी भी मूवमेंट्स स्मार्ट सिटी वाले नहीं हैं। तो मूवमेंट्स को जो ट्रैवलिंग टाइम है इसको कम करने के लिए हमेशा आप देखेंगे, बात करते हैं कि साइकिल ट्रैक होना चाहिए या और बहुत सी बातें आती हैं सामने, लेकिन मेरा ये कहना है कि कोई भी शहर स्मार्ट तब बनता है जब उसके सिटीज़न स्मार्ट हों। तो स्मार्ट सिटीज़न हो, इसके लिए सिटीज़न को एक कॉल लेना पड़ता है। मैंने अक्सर आप देखेंगे शाम को यहाँ पे इतना ज़्यादा ट्रैफिक जाम होता है कि छन्नी हिम्मत तक, रेलवे स्टेशन से छन्नी हिम्मत तक पहुँचने में आधा घंटा लग जाता है आराम से, जो कि दूरी पाँच मिनट में तय होनी चाहिए। पाँच से छः मिनट की का रास्ता आधे घंटे में तय होता है और पच्चीस मिनट एक किसी भी व्यक्ति के जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो वो अगर दूरी हम एक कॉल लेके बाइसाइकिल उठा लें तो एक तो सबसे पहले जो यहाँ का यूएसपी, जो मैं कहूँगा इस एरिया का जो ब्यूटी है, पर्यावरण है, यहाँ की खूबसूरती है, हरियाली है, उसको पर्यावरण से मैं लिंक करता हूँ। अगर यहाँ की हवा आज ए क्यू आई यहाँ एक सौ पचास है, जो कि पॉल्यूटेड माना जाएगा, दिल्ली से ना कंपेयर करें, लेकिन हाईली पॉल्यूटेड सिटी कहूँगा मैं जम्मू को। तो इसको कम करने के लिए लोगों को आगे आना चाहिए, नागरिकों को साइकिलिंग को प्रमोट करना चाहिए बहुत बहुत बड़े तरीके से, ताकि वो खुद स्वस्थ रहें। जब सिटीज़न स्मार्ट रहेंगे तो सिटी भी स्मार्ट होगा। तो इस तारतम्य और हेलमेट एक बहुत बड़ी चीज़ है। मैं, मेरे हेलमेट में आप देख रहे होंगे देयर इज़ अ डेंट, तो हेलमेट ने मुझे कई बार बचाया है। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जो भी साइकिलिस्ट हैं वो साइकिल चलाएं, लेकिन हेलमेट के बिना, सेफ्टी के साथ, पूरे गियर्स के साथ चलाएं। तो मैं अपनी पूरी टीम को धन्यवाद देता हूँ और अपनी केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त महोदया और हमारे अपर केंद्रीय आयुक्त महोदय के एल तनेजा साहब, उनको भी धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने हमें इस इस काबिल समझा और इस इस अवार्ड के लिए हमें नामित किया। और हम आगे भी कोशिश करेंगे। हमारी टीम ने कल 1100 से ऊपर क्लेम किए हैं, जो कि बहुत अच्छा काम है। कई कई लोगों ने कल 100 से ऊपर क्लेम किए। उस टीम को मैं बधाई देता हूँ और उनके लिए बड़े उत्साहित हैं। आप नीचे उनसे मिलेंगे तो they are very happy कि उनको एक अच्छी बाइसाइकिल मिली। हाइब्रिड बाइसाइकिल है, मोंट्रा डाउनटाउन।